Hello everyone, I am Preety Toshniwal and welcome to my channel. एक अच्छे से थॉट के साथ हमारा वीडियो शुरू करते हैं कि शाखें अगर हैं तो पत्ते भी आएंगे, शाखें अगर हैं तो पत्ते भी आएंगे, ये दिन अगर बुरे हैं तो अच्छे भी आएंगे। चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले हमें चाहिए ये वेलवेट फैब्रिक का सर्कल हमने कट किया है 2.25 इंचेस का, और ऐसे ही जो है पांच सर्कल हमें कट करने हैं, फाइव सर्कल्स जो है हमें कट करने हैं। तो देखिए फैब्रिक को इस तरह से हम फोल्ड करेंगे और जो सर्कल हमारे पास है उसे हम हाफ फोल्ड करके और इस तरह से जो है कटिंग कर लेंगे। आप चाहे तो इसके लिए पेपर की कटिंग ले सकते हैं और उसे यहाँ पर रख कर और सर्कल्स कट कर सकते हैं। फाइव सर्कल्स हमें कट करने हैं, पांच सर्कल जो है हमें यहाँ पर कट करने हैं। पांचों पेटल्स जो है हमने यहाँ पर डाल लिया और उसके बाद हम इस तरह से इन्हें सिक्योर कर देंगे और जॉइंट करके दो तीन जो है अच्छी तरह से यहाँ पर हम इसे पैक कर देंगे, नोट लगा देंगे और देखिए इस तरह से जो है ये हमारा फ्लावर बन जाएगा। इसके सेंटर में जो है ये ऑफ वाइट कलर का पर्ल है, इसे जो है हम लगा देंगे। थ्रेड आपको कट नहीं करना है तुरंत। तो इस तरह से जो है थ्रेड ये पर्ल के अंदर से भी हम दो तीन बार नीडल पास करवाएंगे और उसके बाद बैक साइड से जो है थ्रेड को हम इस तरह से नोट लगाकर सिक्योर कर देंगे। तो इसी तरह के जो है तीन फ्लावर हमें बनाने हैं, दो रेड कलर के और एक येलो कलर का। इसे हम साइड रखेंगे। उसके बाद ये एक रिंग है हमारे पास एट इंचेस की और ये सेटिन रिबन है, इसे हम लेंगे। इस रिबन को जो है देखिए कहीं से भी रिंग के कोई से भी एक सिरे से आप यहाँ रिबन को हमें स्टिक करना है, कहीं से भी आप ये स्टार्ट कर सकते हैं। और उसके बाद देखिए स्ट्रेट हमें इस रिबन को ऊपर पुल करना है ठीक उसके ऊपर, और उसके बाद जो है ये रिबन हमें इस सर्कल में लपेटना है। तो उसके लिए देखिए इस तरह से लेफ्ट राइट थोड़ा थोड़ा हम रिबन को हाफ हाफ इंचेस पर खिसकाते जाएंगे और इस तरह से जो है देखिए इसे लपेटते जाएंगे।
बहुत इजी है और इस तरह से जो है ये हमारा रिंग जो है पूरी तरह से भर भी जाएगा। बीच बीच में आप दो तीन जगह पर चाहे तो ग्लू लगा सकते हैं ताकि ये रिबन जो है हमारा लूज़ ना हो, अपनी जगह से खिसके ना, निकले ना। और इसी तरह से देखिए सेटिन रिबन है हमारा, आप वुल भी यूज़ कर सकते हैं। और इसे जो है रिंग पर हमें लपेटना है, रिंग को पूरी तरह से कवर करना है इस रिबन से। सेटिन रिबन के साथ थोड़ा इजी होता है करना, चौड़ाई इसकी थोड़ी होती है। तो देखिए ये भरा हुआ देखिए कितना सुंदर लग रहा है। इस तरह से दो तीन जगह पर बीच बीच में ग्लू डालकर हम इसे पैक कर लेंगे। और नीचे से भी जो है रिबन को एक्स्ट्रा जो रिबन है उसे कट करके और यहाँ पर देखिए इसे सिक्योर कर देंगे, इस तरह से सिक्योर कर देंगे। उसके बाद ऊपर की तरफ इसे हैंग करने के लिए ये एक छोटा रिंग है हमारे पास, इसे जो है आप वुल से भी इसे अटैच कर सकते हैं, थ्रेड से भी, नहीं तो इस तरह से ग्लू लगाकर और अच्छे से हम इसे टाइटली चिपका देंगे इसके साथ। उसके बाद ये lemon colour का ही टेसल है हमारे पास, लॉन्ग टेसल है, जिस कलर का हमारा रिबन है उसी कलर का ये टेसल है।
इसे जो है टेसल को हम सबसे पहले थ्रेड इसके साथ अटैच करेंगे और उसके बाद जहाँ पर हमने रिंग में देखिए टॉप पर ये रिंग लगाया था हैंग करने के लिए, ठीक उसके नीचे सेंटर में हमें इसे अटैच करना है। इस तरह से इसे हैंग करना है, इसके साथ अटैच करना है। इस तरह से एक्स्ट्रा जो थ्रेड होगा उसे हम कट कर देंगे। दो तीन अच्छी तरह से यहाँ पर हम नोट लगाएंगे, एक्स्ट्रा थ्रेड को कट कर देंगे। उसके बाद ये देखिए जो फ्लावर्स हमने बनाए थे ये हम लेंगे, उनके साथ तीन ये लीव्स हैं ये हम लेंगे। सबसे पहले लीफ को पेस्ट करेंगे, सेंटर में येलो कलर के फ्लावर को पेस्ट करेंगे और उसके दोनों किनारे पर रेड कलर के फ्लावर को यहाँ पर सबसे पहले लीफ को आपको रिंग के साथ अटैच करना है और उसके बाद रेड कलर का जो फ्लावर है उसे दोनों किनारों पर इस तरह से एट इंचेस की जो है ये रिंग है हमारी। तो इसे जो है आप ऐसे भी रख सकते हैं, नहीं तो सेंटर में थोड़ा खाली लग रहा है तो ये हम पेच यहाँ पर पेस्ट करेंगे और रेड और येलो कलर का छोटा फ्लावर है इसे जो है हम सेंटर में पेस्ट कर देंगे। तो इस तरह से जो है लटकन हमारी कंप्लीट है। आप इसे बीच में प्लेन भी रख सकते हैं, अपनी अपनी चॉइस है। इस तरह से देखिए।